आज मैं लेके आई हूँ अपने किचन का ख़जाना। वैसे तो लोग इसको डस्टबिन में डाल देते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल ऐसा नहीं करती। ये है मेरे फ्रूट फ्रूट के छिलके। आज ही जो हमने फ्रूट काटा था तो वो सारे छिलके मैं लेके आई हूँ। लोग इसको कचरा समझ कर डस्टबिन में डाल देते हैं, चाहे वो सब्जियों के छिलके हो या फल फ्रूट के छिलके हो, लेकिन मैं बिल्कुल ऐसा नहीं करती हूँ। जितनी ज़रूरत हमको खाने की या फिर जो भी मैं कहूँगी लिक्विड होता है, ग्लूकोज वगैरह ज़रूरत है, उतनी ज़रूरत हमारे पौधों को भी है। सिर्फ उनको खाना नहीं चाहिए, गोबर खाद, वर्मी कंपोस्ट ये नहीं चाहिए। उनको भी हमारी तरह लिक्विड फर्टिलाइज़र, यानी हमको तो लिक्विड चाहिए ही खान जीने के लिए। पानी पीते हैं, पानी के साथ बहुत सारी अन्य चीज़ें भी खाते हैं लिक्विड, उसी तरह हमारे पौधों को भी जीने के लिए लिक्विड फर्टिलाइज़र चाहिए। तो ये हैं सारे केले के छिलके या फिर मैं एप्पल, बनाना, जो भी मेरे घर में आज कटा हुआ था, किसी भी सूरत में मैं कचरा फेंकती नहीं हूँ। डस्टबिन में आपको ना सूखा कचरा ज़्यादा दिखाई देगा, ना ही छिलके दिखाई। छिलके तो बिल्कुल मैं कभी नहीं फेंकती हूँ। तो इस तरह मैं एक दिन के लिए इसको छोड़ दूँगी, बिल्कुल सिंपल सा। मैं ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं खींचूँगी कि ये होगा वो होगा। जितने भी मेरे पौधे हैं उनको, चाहे वो फ्लावर प्लांट हो, वेजिटेबल प्लांट्स हो, जितने भी मेरे प्लांट्स हैं उन सबको ये मैं फर्टिलाइज़र ख़ास करके गर्मियों में पिलाती हूँ। एक दिन के बाद है, यानी एक दिन पहले मैंने इसको, आज सैटरडे है तो मैंने फ्राइडे को ये सारे छिलके डाले थे और सैटरडे को दूसरे दिन सुबह को ऊपर आई हूँ। आप इसके ऊपर झाग देख सकते हैं। आप चाहें तो छिलकों को छोटा-छोटा काट भी सकते हैं, लेकिन मैंने जो भी खाया था उसी वक्त पॉलीथीन में भर दिया था और ऊपर लेके आई थी। तो ये आप बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। गर्मी में ख़ास करके अगर हर पंद्रह दिन में आप अपने पौधों को सॉलिड खाद ना देकर लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं तो आप खुद देखेंगे कितनी भी तेज़ गर्मी हो, आपके पौधे मरेंगे नहीं, सड़ेंगे नहीं, ना आपकी मिट्टी में कोई फंगस लगेगा और आपके पौधों की पत्तियाँ इतनी चमकदार, गर्मी में भी जितनी तेज़ गर्मी होगी ना उसमें भी चमकदार होंगी। जैसे ही गर्मी आती है तो हम बहुत सारे लोग शरबत पीते हैं, मिल्क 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 शेक बना के पीते हैं, ग्लूकोन डी पीते हैं, तो ये भी उसी तरह है। पौधों के लिए मैं कहूँगी ग्लूकोन डी की तरह है। हर चीज़ इसमें आ गई, विटामिन, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, जितनी भी चीज़ें हैं ना सब फूलों के छिलकों में होती है। सिंपल सा है, एक बकेट में जितने भी मैंने सब्जी के छिलके थे भिगो के रखे, उसमें फिर मैंने एक बाल्टी और सिंपल सादा नल का पानी लिया।
और उसमें मैंने तीन से चार टपला जो भी टप थे वो मिक्स कर दिए और ये पानी मैं दे दूँगी अपने पौधों को। कोई भी इतना नहीं है कि छिलके इतने लें या पानी इतना लें, कुछ भी नहीं होता है। जितने भी आप छिलके लें, जितना भी पानी लें, बस ज़्यादा गाढ़ा ना दें। लिक्विड जितना पतला होगा उतने ही पौधे हमारे अच्छे ग्रो होंगे। आप देख सकते हैं ये आज सारा मैं पानी अपने पौधों को देने वाली हूँ, बहुत ही अच्छा है और हमारे पौधों के लिए तो ख़ास करके बहुत ही ताकतवर है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाय।